आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ बोर्ड परीक्षा, टेंथ बोर्ड परीक्षा के अंदर जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न आएंगे, पांच प्रश्न बताने वाला हूँ। वीडियो पर बने रहना और लास्ट तक जरूर देखना। ये प्रश्न हमेशा बोर्ड के अंदर आते रहते हैं, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, यदि two x plus three y बराबर दस है तो एक्स बराबर दो दे रखा है, तो वाई का मान ज्ञात करना है। चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आंसर लिखो यहाँ पे। सबसे पहले क्या लिखना है अपन को, दिया गया है, दिया है, क्या क्या दिया है अपन को, देखो अपन को दे रखा है कि two x plus three y बराबर दस दे रखा है, ठीक है। और क्या दे रखा है, एक्स का मान दे रखा है एक्स बराबर दो, तो हमें वाई का मान फाइंड करना है, मतलब ज्ञात करना है। तो क्या करेंगे अपन, इसके अंदर एक्स का मान रखेंगे तो वाई का मान निकल के आ जाएगा। चलो शुरू करो। तो टू है टू लिखो और ब्रैकेट के अंदर एक्स का मान क्या था, दो, तो दो को लिख लिए यहाँ पे, ठीक है। फिर ब्रैकेट बंद कर दो, फिर प्लस है तो प्लस लिख दो, फिर थ्री वाई है, थ्री वाई बराबर में दस है तो दस लिख दो। अब क्या करना है, इसको वापस सोल्व करना है। तो दो एकम दो, दो दूनी चार, प्लस थ्री वाई बराबर क्या है, दस है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक लाइन खींचो, यहाँ पे साइड में करेंगे, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, इसको इधर भेजेंगे, मतलब ए बी सी डी वाले एक तरफ बराबर के और गणित वाले एक तरफ बराबर के। तो थ्री वाई लिखो पहले, थ्री वाई बराबर, बराबर के पास में दस है, तो आपको पता है जब भी बराबर के इधर वाला संख्या, देखो बराबर के इधर वाले संख्या है ना, जब भी इधर जाएगी तो जो भी चिन्ह होगा वो चेंज होगा। तो यहाँ पे प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस चार, तो बराबर क्या जा रहा है, थ्री वाई बराबर छः आ जाएगा। फिर वाई बराबर क्या आएगा, चित गुणा में वाई के, तो छः बटे तीन आ जाएगा, ठीक है। तो वाई बराबर अपना आंसर क्या हो जाएगा, एक बटे सॉरी दो बटे सॉरी एक, मतलब दो ही आ गया आंसर, ठीक है, अपना आंसर आ गया। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, वीडियो पर बने रहना लास्ट तक, आपके बोर्ड के अंदर ये क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। चलो शुरू करते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि एपी दे रखा है, एपी क्या होती है, समांतर श्रेणी होती है। तो समांतर श्रेणी दस सात चार का दसवां पद ज्ञात कीजिए। तो दसवां पद ज्ञात करने के लिए हमारे पास कौन सा सूत्र है, सूत्र होता है हमारे पास ए एन बराबर A plus N minus one D, ठीक है। तो ये फॉर्मूला याद रखना आप, ये फॉर्मूला होता है पद ज्ञात करने का, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे कि एपी है, क्या है दिया गया है वो लिख लो पहले, ठीक है। ये लिख लिया अपन ने, ठीक, दिया है ये। तो पहला पद क्या होता है, ए बराबर बराबर दस, ए क्या दे रखा अपने पास, दस दे रखा है। तो और ए एन नहीं दे रखा है इसके अंदर, तो ए एन अपन को ज्ञात करना है, ठीक है, ज्ञात करना है। और एन दे रखा है हमारे पास दस दे रखा है, तो डी हमें निकालना है। तो डी कैसे आएगा, डी भी आ जाएगा, ठीक है। कैसे, डी बराबर क्या होता है, इसमें से दूसरे पद में से पहला पद घटाओ, तो सात में से दस घटाओगे तो कितना आएगा, तो माइनस तीन आ जाएगा डी, ठीक है। ये माइनस तीन आ गया। अब सॉल्व करते हैं इसको, तो कैसे सॉल्व करेंगे, ये मान रखो इसके अंदर रखना है संख्या, तो ए एन है, ए एन लिख लो, एक की जगह एन की जगह दस लिख लो, बराबर ए, ए कितना है दस, प्लस एन कितना है, एन भी दस ही है, ठीक है, तो दस minus one into D minus तीन है डी, ये रहा डी। अब ए टेन बराबर क्या हो जाएगा, दस प्लस नौ आ जाएगा, नौ तो गुणा में माइनस तीन। अब देखो यहाँ पे इसको गुणा से बाहर निकालेंगे तो क्या आएगा, तो दस ऐसा का ऐसा, तो नौ तीन सत्ताईस, तो प्लस माइनस है तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो ए का मान क्या आ जाएगा हमारे पास, ए टेन बराबर आ जाएगा हमारे पास माइनस सत्रह, ठीक है। कैसे आएगा ये आपको बताने वाला हूँ मैं। देखो यहाँ पे बड़ी संख्या किसकी है, माइनस की, तो माइनस का चिन्ह आ गया। अब सत्ताईस में से दस घटाओ तो सत्रह आएगा, ठीक है। तो अपन ने सत्रह आंसर लेके आ गया। अब देखो आगे देखते हैं, अगला तीसरा प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न क्या कह रहा है अपने को, तो तीसरे प्रश्न पर चलते हैं। तीसरा प्रश्न है sine square plus cos square, sorry sine square तीस कोस स्क्वायर साठ। तो इसका मान ज्ञात करना है, तो सबसे पहले आंसर लिखना है और जो दिया है वो भी लिखना है, ठीक है। ये दिया है इसको लिख लेंगे। अब देखो सबसे पहले अपने अपन को देखना है कि तीस की वैल्यू क्या होती है, तीस डिग्री की। चलो पहले लिखते हैं इसको, साइन स्क्वायर तीस प्लस कोस स्क्वायर साठ डिग्री। अब देखो साइन तीस की डिग्री, तीस डिग्री की वैल्यू क्या होती है, एक बटे दो होती है, ठीक है। अपन ने ट्रिग्नोमेट्री की वो साइन देखी थी ना, उसमें देखना, ठीक है। प्लस कोस का भी एक बटे दो ही होता है, कोस साठ, तो यह हो गया, ठीक है। अब आगे देखो एक बटे दो है, इसका स्क्वायर करो तो एक बटे चार आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक बटे चार आ गया, प्लस इसका स्क्वायर करो तो एक बटे चार बराबर चार चार एलसीएम आ गया, ठीक है, चार नीचे से हमें तो। अब इनको जोड़ना है, एक प्लस एक तो बराबर में क्या आ जाएगा हमारे दो बटे चार आ जाएगा। तो इनको कट करो तो दो एकम दो, दो दूनी चार, यहाँ पे दो एकम दो, तो एक बटा दो अपने आंसर निकल के आ गया, एक बटा दो हमारा आंसर आ गया। अब चलते हैं अपन चौथे क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन कर लिया था अपने, ठीक है, इसका आंसर एक बटे दो आ गया। वीडियो पर बने रहो, दो क्वेश्चन और है बस, जल्दी जल्दी अपन खत्म करने वाले वीडियो को, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर समीकरण है x square plus five x plus six, तो इसके गुणनखंड करने हैं। तो गुणनखंड कैसे करोगे, पहले जो है इससे लिख लो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः। तो गुणनखंड करने के लिए इसको इससे गुणा करते हैं पहले, तो छः एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो क्या करते हैं, छः के टुकड़े करेंगे, छः को क्या क्या लिख सकते हैं अपन, देखो दो गुणा तीन लिख सकते हैं, तीन गुणा दो भी लिख सकते हैं, और छः गुणा एक भी लिख सकते हैं, और एक गुणा छः, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जो ये बीच वाली संख्या है ना ये भी आनी चाहिए, ठीक है, जोड़ने पे गुणा गुणा करने पर छः आनी चाहिए। तो दो प्लस तीन है तो पाँच आ जाएगा, अब छः प्लस एक, इसलिए अपन इसको नहीं लेंगे, ये गलत है और ये सही है, ठीक है, इसको लेंगे क्योंकि छः प्लस एक सात होता है। तो एक्स स्क्वायर ऐसे का ऐसे लिखो, plus three x plus two x plus six मतलब छः। अब आगे देखो एक्स कॉमन ले लो, एक्स प्लस तीन, ठीक है, तो यहाँ पे प्लस दो कॉमन ले लो, एक्स प्लस तीन, दो तिया छः, ठीक है। अब आगे देखो इसमें क्या कॉमन है, एक्स प्लस तीन कॉमन है और यहाँ पे एक्स प्लस दो आगे, ठीक है। तो ये हमारे गुणनखंड निकल के आ गए, ठीक है, हमारा आंसर निकल के आ गया। तो लास्ट में लिख देना अतः गुणनखंड है ये एक्स प्लस तीन और एक्स प्लस दो। अब चलते हैं सीधा पांचवें क्वेश्चन पे। तो ले लास्ट क्वेश्चन है, वीडियो पे बने रहना, ठीक है, लास्ट तक देखना। अब देखो आंसर लिखो यहाँ पे, तो क्वेश्चन है सात सेमी वाले त्रिज्या के वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है वो देखते हैं। पहले त्रिज्या लिखो, त्रिज्या को आर बोलते हैं, ठीक है, तो सात सेंटीमीटर, ठीक है, सेमी, इसे इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। वृत्त का क्षेत्रफल होता है, का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो ये क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। तो लिखो यहाँ पे वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर है, तो बराबर में लिखो अब पाई का मान होता है बाईस बटे सात और आर आर कितने है सात। तो अब देखो आगे बाईस बटे सात ऐसा का ऐसा गुणा सात गुणा सात लिखो और सात से सात कट गया, ठीक है, एक बार। अब बाईस को बाईस को सात से गुणा करो, बाईस को तो सात से गुणा करोगे तो कितना आएगा, बराबर आ जाएगा एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये आपका आंसर आ गया। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और अगले वीडियो के अंदर बहुत ही शानदार वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। तब के लिए धन्यवाद।